नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel mister 360 Gupta पे। और आज की वीडियो में दोस्तों आपके लिए जो मैच कवर करेंगे वो मैच है दोस्तों शारजाह टी ट्वेंटी का टूर्नामेंट का भी तीसरा मुकाबला और इस आज के दिन का पहला मुकाबला जो यहाँ पे खेला जाएगा team SAL versus team BG के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको इस मैच की फुल एनालिसिस करके देने वाला हूँ, दोनों टीम्स के प्लेयर्स के स्टैट्स बताने वाला हूँ, साथ में आपको बेस्ट ऑप्शन भी बताऊंगा कैप्टन एंड वाइस कैप्टन के। तो अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हो, कुछ अर्न करना चाहते हो तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हो तो। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद दोस्तों, जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी, जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा वो टीम भी अगर आप लोग चाहते हैं आपको मिले तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो एक काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो यहाँ पे अगर बात की जाए सबसे पहले टीम SAL की, तो ये अपना टूर्नामेंट का पहला मुकाबला कल इन्होंने खेला था और इनका जो मैच था वो टूर्नामेंट का पहला ही मैच था और ये अपना पहला मैच दोस्तों हार के आ रहे हैं। तो इनकी ओर से सबसे पहले माइकल वैन विक ओपन करने आए थे। कल इन्होंने पहले पाँच रन बनाए बैटिंग करते हुए, उसके बाद जब ये बॉलिंग करने आए तो वहाँ पर इन्होंने दो ओवर की गेंदबाजी की और कुछ भी खास नहीं कर पाए। इसके अलावा रोमेलियो सिजारियो आरिफ इनके साथ ओपन करने आए थे, इन्होंने अठारह रन बनाए थे और ये आउट हो गए थे। उसके बाद नंबर तीन पे ब्राडले स्टेडे है जो कि एक राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कराते हैं। कल इन्होंने दोस्तों अट्ठाईस रन बनाए थे नंबर तीन पे आके और दो ओवर की गेंदबाजी की थी जहां पर इनको एक विकेट मिल गया था। जुंद्रे करगर की मैं बात करूं जो कि इस टीम के कैप्टन है और विकेट कीपर सेक्शन में ये आते हैं, इन्होंने दोस्तों कल के मैच में सिर्फ दो रन बनाए थे। रोशन खान एक दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर है क्योंकि काफ़ी अच्छा लोअर ऑर्डर बैट्समैन है। आप इनका अगर स्टेट्स देखेंगे तो अठारह मैचेस में तीन सौ छाछठ रन बाईस विकेट इनके नाम है। इसके अलावा कल के मैच में भी इन्होंने तीन ओवर की गेंदबाजी की थी जहां पर इन्होंने पच्चीस रन बनाए थे और विकेट हालांकि इनको नहीं मिले थे। बाकी बॉलर काफ़ी अच्छे हैं। बाकी दोस्तों आपको यहाँ पे रॉबिन गो आपको खेलते हुए नजर आएंगे जिन्होंने कल के मैच में सात रन बनाए थे, तीन ओवर की गेंदबाजी की थी और एक विकेट इनको भी मिला था। बाकी यहाँ पे दोस्तों अर्ल के वादो हैं जिन्होंने कल के मैच में दस रन बनाए थे और एक ओवर की बॉलिंग करके यहाँ पे विकेट देखा जाए तो कुछ भी नहीं निकाले थे। रोडवेल चिगोमे की मैं बात करूँ तो इनका भी परफॉर्मेंस कल के मैच में कुछ खास नहीं रहा था, डक पे आउट हो गए थे। नेथन एंथोनी मार्टिन की मैं बात करूँ तो कल के मैच में इन्होंने दोस्तों सिर्फ एक रन बनाया था इसके अलावा दोस्तों खालिद महारियो ने दोस्तों यहाँ पे कोई भी कुछ खास परफॉर्म नहीं किया। बाकी कास्पर ओलिवर ने दोस्तों कल के मैच में कुछ खास परफॉर्म नहीं किया था। बाकी इनका करियर देखा जाए तो तीन मैच लास्ट जो ये खेल के आ रहे हैं वहाँ पर सिर्फ इनके पाँच रन हैं। तो इनकी ओर से अगर मैं बात करूँ SAL की ओर से जो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे, एक तो दोस्तों आपके लिए यहाँ पे माइकल वैन विक इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ओपन करेंगे और दो ओवर की गेंदबाजी इन्होंने की थी। ब्राडले स्टेडी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, रोशन खान आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसके अलावा रॉबिन गो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो टोटल चार ऐसे प्लेयर्स हैं जो आज आप लोग पिक करके जा सकते हो टीम SAL की ओर से, अगर कल के परफॉर्मेंस के हिसाब से इनके प्लेयर्स को जज किया जाए तो। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ टीम यहाँ पे BG की, तो इनकी ओर से आपको हमदन ताहिर खेलते हुए नजर आएंगे जो कि एक राइट हैंड बैट्समैन है। इन्होंने अपने लास्ट फाइव मैचेस में तीस रन ओनली बनाए हैं। उस्मान खान की मैं बात करूं जो कि राइट हैंड बैट्समैन, इन्होंने अपने लास्ट तीन मैचेस में डेढ़ सौ रन बनाए हैं और पचास की एवरेज के साथ इन्होंने बल्लेबाजी की है। अभिनंद मलाधत की मैं बात करूं जो कि एक राइट हैंड बैट्समैन है, इन्होंने अपने लास्ट सात मैचेस में दो सौ अड़तीस रन बनाए हैं चालीस की एवरेज के साथ और एक विकेट भी निकाला है। दाऊद इजाज की मैं बात करूं जो कि एक राइट हैंड बैट्समैन है, इसके अलावा विकेट कीपर है, इन्होंने लास्ट तीन मैचेस में तैंतीस रन बनाए हैं। तनवीर जावेद की मैं बात करूं जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, इन्होंने लास्ट तीन मैचेस में उन्नीस रन बनाए हैं। अदनान खान की मैं बात करूं जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, इन्होंने लास्ट तीन मैचेस में पैंतालीस रन बनाए हैं। उमर फारूक की मैं बात करूं जो कि राइट हैंड बैट्समैन है और राइट हैंड मीडियम बॉलर है, इन्होंने लास्ट तीन मैचेस में चौदह रन दो विकेट निकाले और नौ ओवर की गेंदबाजी की हुई है। मोहम्मद अजहर की मैं बात करूं तो दोस्तों इन्होंने लास्ट तीन मैचेस में पाँच विकेट निकाले हैं और बारह ओवर के आसपास इन्होंने जो है वो बल्लेबाज मतलब गेंदबाजी की है। बाकी मतीउल्लाह एक अच्छा गेंदबाज है, राइट आर्म मीडियम है। लास्ट दो मैचेस अगर इनके देखे जाएँ तो वहाँ पर ये एक विकेट निकाल कर आ रहे हैं। इसके अलावा जाहिद अली की मैं बात करूं जो कि राइट आर्म मीडियम बॉलर है, इन्होंने लास्ट तीन मैचेस में पाँच विकेट निकाले और नौ ओवर की गेंदबाजी की है। इसके अलावा अरसलान जावेद हैं जिन्होंने लास्ट तीन मैचेस में चार विकेट निकाले हैं और नौ ओवर के आसपास की इन्होंने गेंदबाजी की है। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे, एक तो आपके लिए हमदन ताहिर रहेंगे क्योंकि काफ़ी अच्छे बैट्समैन हैं, उस्मान खान काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, उमर फारूक इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी आप जब नीचे आएंगे तो यहाँ से आपके लिए मतीउल्लाह इंपॉर्टेंट रहेंगे और अरसलान जावेद और मोहम्मद अजहर को आप पिक कर सकते हैं। तो टोटल इनकी ओर से भी सात प्लेयर ऐसे हैं आज के मैच में जिनको आज आप अपनी टीम में पिक करके चल सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों आपने दोनों टीम्स के प्लेयर्स के स्टैट्स और उनके रिकॉर्ड को देख लिया है, तो आपको ये अंदाज़ा लग गया कि कौन सा प्लेयर आपके लिए आज के मैच में इंपॉर्टेंट रहेगा और कौन से प्लेयर को आज आप लोग अपनी टीम में कैप्टन या वाइस कैप्टन पिक करके जा सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो फटाफट से दोस्तों वीडियो को एक लाइक कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको एक लाइक करने में एक सेकेंड से भी कम समय लगेगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो ज़रूर दोस्तों ये काम भी कर लें। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूँगा, वो टीम आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहें तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं ऐप की ओर, जहाँ पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं। तो अगर यहाँ पर मैं बात करूँ सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो आपको यहाँ पे चार प्लेयर्स देखने को मिलेंगे, जे करगर, ए मलादत, हमदन ताहिर और जे कुक। तो देखिए जब मैंने यहाँ पे जे करगर का रिकॉर्ड कल के मैच में देखा था तो मैंने यहाँ पे ये पाया था कि ये आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करके दे सकते हैं, जिस कारण से मैंने इनको कल अपनी टीम में पिक करके रखा था। लेकिन कल के हिसाब से जैसा इन्होंने परफॉर्म किया है तो उस हिसाब से मैं शायद आज इनको अपनी टीम में पिक करने की सोचूं भी ना, क्योंकि इन्होंने कल बैटिंग देखा जाए तो टीम ने काफ़ी ज़्यादा लेट भेजा। इसके अलावा बॉलिंग भी मिलने वाली है नहीं इनको, अगर wicket keeping as a mention किए जाते हैं तो। इसी कारण से मैं यहाँ पे एच ताहिर को as a wicket keeper pick करके चलूँगा। बाकी और कोई प्लेयर मुझे यहाँ पे इंपॉर्टेंट लगा नहीं है जिसको यहाँ पर मैं पिक कर सकता हूँ। तो मैं विकेट कीपिंग सेक्शन से एच ताहिर को as a wicket keeper pick करके चलने वाला हूँ। बैटिंग सेक्शन की मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पर आपके लिए देखिए के महरूफ भी कल के काफ़ी हाई सिलेक्शन प्लेयर थे और इनका भी परफॉर्मेंस कुछ खास मुझे लगा नहीं था, तो आज मैं इनको ट्राई नहीं करूँगा। यहाँ पे देखिए एक प्लेयर है उस्मान खान, काफ़ी अच्छा टी टेन प्लेयर है, काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी कर सकता है, कम गेंदों पे काफ़ी अच्छा स्कोर करके जा सकता है, इसीलिए मैं इनको ट्राई करूँगा। इसके अलावा सिजारियो आरिफ इंपॉर्टेंट है। बाकी नीचे से यहाँ पे अदनान खान एक अच्छा प्लेयर हो सकता है आपके लिए। और अदनान खान का अगर मैं आपको रिकॉर्ड दिखाऊं अगर यहाँ पे, तो आप चाहो तो इनके साथ भी जा सकते हो। तीन मैचेस में पैंतालीस रन है। बाकी ऊपर आपके सामने न्यूटन, इजाज, जिनमें से मनसद एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है जिनको आप पिक करके जा सकते हो। बाकी और कोई प्लेयर मुझे यहाँ पे पर्सनली इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगा है जिसके साथ यहाँ पर मैं जाऊँगा। तो यहाँ पे आपके लिए जो तीन इंपॉर्टेंट बैट्समैन आएंगे, मैं यहाँ पे दोस्तों इनको पिक करके चलूँगा। ऑलराउंडर सेक्शन से वो फारूक इंपॉर्टेंट है, स्टेडॉन इंपॉर्टेंट है, एम वन वीक इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे रोशन खान आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। मती उल्ला एक काफ़ी अच्छा प्लेयर है, लेकिन यहाँ पे अगर मैं चाहूँ तो एम वन वीक की जगह पर इनको ट्राई कर सकता हूँ, क्योंकि अगर ये प्ले करते हैं ना तो काफ़ी अच्छे एक तो बॉलर हैं, विकेट टेकर बॉलर हैं, आपको एक या दो विकेट तो बड़ी आराम से निकाल कर दे देंगे अगर प्रॉपर चार ओवर का बॉलिंग स्पेल करते हैं तो। तो वहाँ पे अगर आप चाहो तो उनको ले सकते हो, अगर आप सेफ जाना चाहो तो उनकी जगह पर।
हम विक को पिक करके जा सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से यहाँ पर एक तो देखिए आपके सामने मोहम्मद अजहर इंपॉर्टेंट है, ये जावेद आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और लास्ट पिक यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहली तो है आसिफ खान की, तो आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी नीचे से आपके लिए यहाँ पे इतना कोई खास यहाँ पे है नहीं, आप चाहो तो अंथनी को ले सकते हो। बाकी और कोई पिक तो यहाँ पे है नहीं, आप फिर चाहो मतिउल्लाह की जगह पर किसी अनदर प्लेयर को ट्राई करो, तो हमें यहाँ पे ना चाहते हुए भी चिगोमे को पिक करना पड़ेगा। तो जैसा मैंने कहा था दोस्तों, हमारी जो टीम है वो यहाँ पे रेडी हो चुकी है। मैंने अपनी टीम में दोस्तों सिर्फ चार प्लेयर SAL के पिक किए और टीम BG की ओर से मैंने सात प्लेयर्स को पिक किया है। कॉम्बिनेशन की मैं बात करूँ तो मैंने one wicket keeper, three batsman, four allrounders, three bowlers का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। टीम प्रीव्यू की मैं बात करूं तो दोस्तों मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से as a wicket keeper S Tahir को पिक करके रखा है। बैटिंग सेक्शन से मैंने यहाँ पे एस मनसद को पिक करके रखा है और यहाँ पर हमने उस्मान खान को पिक करके रखा है। इसके अलावा हमने यहाँ पे आर सिजारियो आरिफ को पिक करके रखा है। ये तीनों प्लेयर जो हैं वो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे और आप चाहो तो इनके अलावा किसी और अनदर प्लेयर को भी ले सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से मुझे इनके अलावा और कोई बैट्समैन इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगा जिनको आप पिक करना चाहोगे। ऑलराउंडर सेक्शन से हमने यहाँ पे दोस्तों उमर फारूक को रखा है, मेरे कैप्टन भी ये हो सकते हैं। मतीउल्लाह हमारे पंट प्लेयर है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे आर खान को भी करके रखा है, इस्तादौन को भी करके रखा है। बाकी बॉलिंग से मैंने यहाँ पे अजहर को भी करके रखा है, जावेद को भी करके रखा है और यहाँ पे चिगोमे को मैंने यहाँ पे दोस्तों ट्राई करके रखा है। तो अगर बात करूँ मैं अपनी इस टीम में किस प्लेयर को एज अ कैप्टन और किस प्लेयर को मैं as a vice captain pick करके चलूँगा, तो कैप्टन यहाँ पर इस्तेदौन रहेंगे और वाइस कैप्टन हमारे आर खान रहेंगे। इनके अलावा आर ओ फारूक भी काफ़ी अच्छी पिक है, आप चाहो तो इसको अपोजिट भी कर सकते हो। तो मेरी दोस्तों जो टीम है वो यहाँ पे रेडी हो चुकी है और आप लोग हमारे इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लें, इसका प्रीव्यू ले लें और जहाँ पर भी आपका इन्वेस्टमेंट हो वहाँ पे जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। सेम टीम के साथ दोस्तों स्मॉल लीग ज्वाइन कर सकते हैं, सेम टीम के साथ दोस्तों ग्रैंड लीग कॉन्टेस्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूँगा वो टीम दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन दोस्तों ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लें। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, इस तरह मुस्कुराते रहें। जितने भी मैचेस हों, जहाँ भी आपका इन्वेस्टमेंट ऑलवेज विन करें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलेंगे दोस्तों जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।